यूपी के रॉबिन हुट की नाम से जाने वाले मुखतार अंसारी भले ही बीजेपी नेता क्रश्नानंद केस में बरी हो गए लेकिन उनके उपर फिर से आफट तूट पड़ी है कहा जा रहा है कि डीजीपी ओपी सिंग ने मुखतार और अतीक एहमद दोनों को हिट लिस्ट में डाल दिया है कहा जा रहा है कि यूपी के जीजीपी ओपी सिंग ने बाहुवलीयों और उनके परिवार में मौझूद लोगों के पास लाइसेंसी शास्त्रों का व्यारा जुटाने के ओर्डर जारी किये है इस बारे में जब ओपी सिंग से बात की गई तो उन्होंने कहा कि शासन इसतर पर पेरवीव करके इन अपरादियों को शास्तर लाइसेंस को सस्पेंड करवानी की कोशिश की जाएगी बताय जा रहा है कि अगर ऐसा होता है तो बाहुबली विदायक मुखतार अंसारी और पूर्व सानसत अतीक एहमद समयत पश्चिमी यूपी के कई बड़े अपरादियों की मुश्किले और भी जादा बढ़ सकती है तो वहीं ये भी कहा जा रहा है कि जो इस मामले में हिट लिस्ट बनाई गई है उसमें मुखतार और अतीक एहमद दोनों का ही नाम शामिल है दोनों बाहुबलीयों को लेकर डीजी पी ने खुलासा किया है कि मुखतार अंसारी के पास 9 लाइसेंसी शस्त रहें तो वहीं पूर्व सांसद अतीक एहमद के पास 4 लाइसेंसी शस्त रहें SPN 9 निउसरूम की रिपोर्ट